दोस्तों, दुनिया में ऐसी काफ़ी सारी डॉग्स की breed हैं जिनको रखना इलीगल है काफ़ी सारी कंट्रीज़ के अंदर। हालाँकि इंडिया में ऐसा कोई स्पेसिफिक लॉ या रूल अभी लागू नहीं है, लेकिन काफ़ी सारी यूरोपियन और अमेरिकन वेस्टर्न कंट्रीज़ में ऐसे लॉज हैं जहाँ पे काफ़ी सारी breeds को पालना या रखना इलीगल माना जाता है, या फिर उसके लिए आपको स्पेशल परमिशन की ज़रूरत होती है। तो आइए आज हम आपको 10 ऐसी breeds के बारे में बताने वाले हैं जिनको वेस्टर्न कंट्रीज़ में, यूरोप और बेसिकली अमेरिका में रखना या पालना इलीगल है। तो इस सीरीज़ में हम स्टार्ट करेंगे सबसे कम बैंड breed से सबसे ज़्यादा बैंड breed तक। सो नंबर टेन पे जो आता है वो है अमेरिकन बुलडॉग। ये जो डॉग breed है ये डेनमार्क, सिंगापुर और उसके आसपास की काफ़ी म्यूनिसिपैलिटीज़ में बैंड है। इन कुत्तों को शिकारियों द्वारा जंगली सूअर पकड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। जब शिकारी शिकार करता था तो वो जाल बिछाता था जंगली सूअरों को पकड़ने के लिए। तो जैसे ही वो जंगली सूअर जाल में फंसता था तो ये कुत्तों को छोड़ा जाता था और वो कुत्ते जब तक शिकारी ना आ जाए तब तक उस सूअर को अधमरा कर देते थे या पकड़ के रखते थे। और इन कुत्तों का वज़न भी 70 टू 120 लैब्स हो सकता है, which is around 30 से 40 किलो के आसपास। ये एथलेटिक प्योर मसल मास वाले कुत्ते हैं। तो ये काफ़ी एथलेटिक रहते थे और सूअरों को पकड़ने के लिए स्पेशली इनको ट्रेंड किया जाता था जंगलों में। सो, यही एक कारण है जिसका जिनसे इसकी जो प्रे ड्राइव है वो बढ़ गई और सोशली इनको दूसरे कुत्तों या जानवरों के आसपास रखना थोड़ा मुश्किल हो गया, इसलिए इन कुत्तों को बैन किया गया है। नंबर नाइन पे आता है बैंड डॉग। जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि बैंड डॉग है, तो इसका मतलब यह है कि ये कोई प्योर breed या ऐसा कोई डॉग स्पेसिफिक डॉग नहीं है जिसको हम आइडेंटिफाई कर सकें कि ये एक बैंड डॉग breed है। बैंड डॉग ऐसा कुत्ता होता था जो अपनी चेन या ऑफ लीश हो जाता था और दूसरे कुत्तों पे अटैक कर देता था, दूसरे जानवरों पे अटैक कर देता था मिडल एजेस में। तो उन कुत्तों को एक टर्म दे दी गई कि ये एक ban dogs हैं, राइट right, तो इसको जो बनाया गया था ये अमेरिकन pitbull टेरियर्स और जो बड़े जो मैस्टिफ breeds होती हैं उनको मिक्स करके ये बनाया गया था और इसमें काफ़ी ज़्यादा बीच में मिक्स ब्रीडिंग भी हो गई है जिसके वजह से इनको पहचान पाना मुश्किल है। लेकिन ये अभी तक ये जो बैन है ये काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज़ में है। डिपेंड करता है कि इनमें एंसेस्ट्रल जो पोर्शन है वो किसका ज़्यादा है, ये इसमें पिटबुल्स ज़्यादा हैं या फिर जो भी इनकी लाइन से जिससे ये मिक्स होकर बने हैं उन breeds को काफ़ी यूरोपियन और वेस्टर्न कंट्रीज़ में बैन कर दिया जाता है। नंबर एट पे आती है बहुत ही प्यारी और यूनिक और बड़ी breed नेपोलियन मैस्टिफ।
दोस्तों, इसका जो जन्म हुआ है या जहाँ से ये डॉग बन के आया है वो जगह है इटली। और यहाँ पे एक समय पे ग्लैडिएटर्स डॉग भी इनको बोला जाता था, जैसे कि ग्लैडिएटर को कोलोजियम में लड़वाया जाता था, ऐसे ही इन डॉग्स को भी लड़वाया जाता था कोलोजियम के अंदर। और ये रोमन्स के द्वारा वॉर डॉग्स के रूप में भी इस्तेमाल किए जाते थे। बट आज के समय में ये सिर्फ एक घर के गार्ड डॉग्स के रूप में ज़्यादातर रखे जाते हैं। इनका ये झुर्रीदार और बड़ा सा फेस और इनका एक डरावना सा अपीयरेंस काफ़ी ज़्यादा इंटिमिडेटिंग लगता है। इसमें मेल डॉग का जो वेट है लगभग 90 से 100 किलो तक जा सकता है। आपने शायद इस डॉग को हैरी पॉटर में भी देखा होगा, जो हैग्रिड के पेट के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोस्तों, ये सिंगापुर में तो बैन है ही है, जहाँ पे इसका उद्गम स्थल है यानी रोमानिया, वहाँ पे भी इसको पालने के लिए आपको एक सर्टिफाइड साइकोलॉजिकली फिट टेस्ट इसका कराना होता है। उस सर्टिफिकेट के बाद ही आप वहाँ पे इसको रख सकते हैं। नंबर सात पे है काफ़ी स्पेशल breed, जो कि हम ये नहीं कह सकते कि वो पूरा एक डॉग ही है, लेकिन वो एक मिक्सचर है वुल्फ का और डॉग का। जी हाँ, इसको बोलते हैं वुल्फ डॉग, जिसके अंदर हमारी कुछ रजिस्टर्ड breeds भी आती हैं, जैसे कि चेकोस्लोवाकियन वुल्फ डॉग, जो कि एक मिक्स है german shephard और कार्पेथियन वुल्फ का, या फिर सार्लूस वुल्फ हाउंड, जो कि german shephard और मकेंजी वैली में जो टिम्बर वुल्फ है उसका मिक्स माना जाता है। वुल्फ डॉग अपनी मिक्स होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा अनप्रडिक्टेबल हो जाते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, वुल्फ को टेम नहीं किया जा सकता, और अगर टेम करते भी हैं तो वो एक श्योरिटी आपको नहीं देते कि वो वैसा ही बिहेव करेंगे। तो वही जेनेटिक और वही स्पेशल स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स उस डॉग के अंदर भी आती है, और वो कुछ हद तक शरीर से और बिहेवियर में डॉग होता है, लेकिन थोड़ा बहुत भी उसमें वुल्फ का कैरेक्टरिस्टिक कभी भी जागृत हो जाता है और वो बिहेवियर वुल्फ की तरह वो कर सकता है, जो कि एक प्रेडेटर है। सबसे ज़्यादा दिक्कत इनको जब आती है जब इनके सामने से कोई मूविंग चीज़ या फिर कोई जानवर या कोई बच्चा मूव कर रहा हो काफ़ी तेज़ी से, क्योंकि इनकी प्रे ड्राइव ही कुछ ऐसी है कि शिकार को भागते देख के इनके अंदर का एक वुल्फ जिंदा हो जाता है और वो उसको पकड़ने की, मारने की, दांत गड़ाने की कोशिश कर सकता है। काफ़ी ज़्यादा ह्यूमंस के ऊपर इनके अटैक नोटिस किए गए हैं और रजिस्टर भी हुए हैं, जिसकी वजह से नॉर्वे में ये breed कम्प्लीटली बैंड है। हमारे काउंटडाउन में सिक्स्थ नंबर पे आता है बोअरबोएल। बोअरबोएल जो है वो साउथ अफ्रीका से पैदा किया गया एक डॉग है या विकसित किया हुआ डॉग है, जो कि एक एथलेटिक बुल मैस्टिफ जैसी अपीयरेंस देता है।
बोरबोल जो इसका नाम आया है वो एक डच संस्करण है फार्म डॉग का। इसको जो breed किया गया है वो काफ़ी ज़्यादा नेटिव अफ्रीकन डॉग्स और वहाँ के कुछ गार्ड डॉग्स से मिलाकर किया गया है। दोस्तों डी बीयर्स नाम की एक डच कंपनी 1920 में कुछ बुल मैस्टिफ डॉग को लेके साउथ अफ्रीका में आई थी अपनी माइंस को प्रोटेक्ट करवाने के लिए, जिस वजह से इनकी जो प्रे ड्राइव है वो काफ़ी एग्रेसिव हो गई और ये काफ़ी बच्चों के लिए भी ख़तरनाक माने जाने लगे क्योंकि इनका वेट भी लगभग साठ किलो तक चला जाता है, इसलिए इनको डेनमार्क में बैन कर दिया गया था। इस लिस्ट में पाँचवें नंबर पे आता है dogo argentino. ये नाम आपने शायद सुना भी होगा, अब काफ़ी फेमस होने लगा है ये इंडिया में। इसको पहली बार अर्जेंटीना में 1928 में रजिस्टर किया गया था। dogo argentino को एक ख़त्म हो चुकी प्रजाति कोर्डोबा नाम के एक फाइटिंग डॉग से दूसरी ब्रीड्स को मिला के बनाया गया था, जिसमें ग्रेट डेन, डॉगू, बॉर्डॉक्स और आयरिश वुल्फ हाउंड भी शामिल है। इस breed को ब्रीडर एंटोनियो नोरेस मार्टिनेज ने डेवलप किया था, जो कि बेसिकली फाइटिंग के लिए ब्रेड किया गया था। दोस्तों, ज़्यादातर ये वाइट कलर का होता है, एक बड़े वाइट pitbull के रूप में भी इसको रिकग्नाइज कई बार लोग कर लेते हैं, बट वो एक अलग breed है। Dogo Argentino is a separate breed जो कि कम से कम 10 कंट्रीज़ में बैन है, जिसमें कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और पोर्टुगल एक मेजर कंट्री है। काउंटडाउन में नंबर फोर पे आता है प्रेसा कनारियो। प्रेसा कनारियो एक मैसिव फाइटिंग डॉग है जो जिसकी जड़ें हमें स्पेन के कैनरी आइलैंड्स में मिलती हैं। दोस्तों 2001 में ये breed दुनिया के सामने आई जब एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट खबर सबको पता चली कि एक 33 साल के आदमी को दो कुत्तों ने मार दिया है सैन फ्रांसिस्को में, एक उनकी अपार्टमेंट बिल्डिंग के अंदर। हालांकि जो डॉग के ओनर्स हैं वो उनको 15 साल की जेल हुई, सेकंड डिग्री मर्डर के अंदर उनके ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ और उनको सज़ा मिली, जिस वजह से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में यह breed आज तक बैन है। तो अब हम आ चुके हैं top three banned dog breeds के अंदर, जिसमें नंबर थ्री पे आता है फिला ब्रासिलीरियो। इस breed को ब्राज़ीलियन मैस्टिफ भी बोला जाता है। काफ़ी बड़ी breed ये होती है, जैसे कि एक ये मैस्टिफ है जिसको बोर और जगुआर को हंट करने के लिए यूज़ किया जाता था। इवन मिड टाइम्स के अंदर जो स्लेव्स होते थे वो भाग जाते थे, इधर उधर होते थे, तो उनको पकड़ने के लिए भी इस कुत्ते का इस्तेमाल किया जाता था। इस कुत्ते में ट्रस्ट की सबसे ज़्यादा कमी है। इस पर्सनैलिटी ट्रेट को बोला जाता है ओहेरिजा, जिसका मतलब ही होता है मिस डिस्ट्रस्ट। स्ट्रेंजर्स को खास हिदायत दी जाती है कि इसके पास ना जाएं या इसको टच बिल्कुल ना करें, और इवन जब इसके कंपटीशंस होते हैं तो जजों को बोला जाता है कि इसको टच बिल्कुल ना किया जाए जब भी इसका जजमेंट हो। इसके अग्रेसिव और डिस्ट्रेस्ड नेचर की वजह से इसको यूनाइटेड किंगडम में बैन कर दिया गया है। नंबर दो पे आता है दोस्तों जापानीज तोसा इनो।
दोस्तों, तोसा इनो का वेट भी लगभग 100 किलो के आसपास हो सकता है। यह एक मिक्स है जापानीज़ डॉग्स के साथ वेस्टर्न ब्रीड्स को मिला के, जिसमें कि बेसिक्स जो थे वो मैस्टिफ और बुल टेरियर्स थे। जैसे जापान में सुमो रेसलिंग की एक प्रथा रही है, ऐसे ही इनकी भी फाइट कराई जाती थी, जहाँ पे इनको ऐसे ट्रेन किया जाता था कि ये बिना घुर्राए, बिना आवाज़ किए दूसरे कुत्ते से लड़ेंगे। इन प्रकार के कुत्तों ने काफ़ी लंबे समय तक रिंग में लड़ाइयाँ करी, जिस वजह से इनकी प्रे ड्राइव और एग्रेसिवनेस काफ़ी बढ़ गई थी, जिस वजह से इनको डेनमार्क, माल्टा, नॉर्वे और साथ में दूसरी कंट्रीज़ में इलीगल घोषित कर दिया गया है। हमारी इस लिस्ट में नंबर वन पे जो जगह बनाता है वो है अमेरिकन पिट बुल टेरियर। दोस्तों, यह breed जो बनाई गई थी ये बुलडॉग्स और टेरियर्स को मिक्स करके बनाई गई थी और बेसिकली जो breed का पर्पस था वो था लड़ाई करना, फाइटिंग डॉग्स के रूप में इनको इंट्रोड्यूस किया गया था। ये डॉग काफ़ी प्रपोर्शनेट होते हैं, जिसका मतलब है इसके इनके हाथ, पैर, आँख, नाक और मसल्स काफ़ी ज़्यादा प्रपोर्शनेट होते हैं और काफ़ी एथलेटिक ये डॉग होते हैं। लेकिन कुछ ओनर्स की वजह से ये breed काफ़ी बदनाम हो गई, क्योंकि कुछ क्रिमिनल्स और कुछ बैड मेंटेलिटी वाले लोग इनका गलत तरीके से यूज़ करने लगे। पुअर ब्रीडिंग और लैक ऑफ ट्रेनिंग की वजह से ये breed आउट ऑफ कंट्रोल जाने लगी। और आज के टाइम पे भी अगर आप चेक करेंगे रिकॉर्ड्स तो यूएस में 45% से ज़्यादा जो डॉग ने अटैक किए हैं ह्यूमंस पे, उसमें pitbull का नाम ही दर्ज है। सो, एक तरफ pitbull और 45% पे बैठा है और बाकी 55% पे सारी अदर ब्रीड्स। दोस्तों, कुछ लोग इनको काफ़ी प्यारा डॉग मानते हैं, कुछ बोलते हैं कि ये काफ़ी डेडली मॉन्स्टर्स हैं। इट ऑल डिपेंड्स कि उस जिस pitbull से भी वो मिले हैं उसको कैसे ब्रेड किया गया है या कैसे उसको ट्रेन किया गया है। तो काफ़ी ज़्यादा मिसकंसेप्शंस भी हैं इस breed को लेके कि ये काफ़ी ज़्यादा जानलेवा होते हैं। अगर किसी भी डॉग को, कोई भी breed हो, उसको अगर ढंग से परवरिश उसकी ना की जाए, डॉग छोड़िए अगर ह्यूमंस में भी आप आते हैं उनकी परवरिश ढंग से ना हो, तो they can act as a deadly monster. वही केस है pitbull के बारे में, क्योंकि ये हाईली ट्रेनेबल डॉग्स हैं और इनको आप जैसे सिखाते हैं या फिर जैसे इनको आप गाइड या ट्रेन करते हैं वो वैसा मानने लग जाते हैं। अगर गलत हाथों में जाएंगे तो ऑब्वियसली वो पेन भी बंदूक का काम कर सकता है। लेकिन ये गलत लोकप्रियता और फॉल्स नैरेटिव बिल्ड होने के कारण इन डॉग्स को Miami Dade County, Florida, Ontario, Canada और काफ़ी ज़्यादा यूरोपियन कंट्रीज़ में अब बैन कर दिया गया है। इवन कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ में तो अगर इन प्रकार का या इसके जीन्स किसी कुत्तों में मिलते हैं तो उनको इंजेक्शन देके मार दिया जाता है। सो आई होप इस वीडियो से आपको पता चल गया होगा कि डॉग्स को क्यों बैन किया जाता है और कहाँ इनको ज़्यादातर बैन किया जाता है। लेकिन मेरे हिसाब से देखिए, मैं खुद भी एक डॉग ओनर हूँ, तो मेरे हिसाब से कोई भी breed बेकार या गंदी नहीं होती अनटिल अनलेस उनका ओनर उनको गलत ट्रेन नहीं करता। हाँ, कुछ ब्रीड्स ऐसे हो सकती हैं जैसे कि वॉल्फ डॉग की हमने बात करी, उसमें तो ऑब्वियसली बात है कि वो गलत ब्रीडिंग कराओगे अगर किसी जानवर की, आप जंगल से ही उसको उठा के ले आओगे तो वो उसके अंदर ट्रेट्स, अपने जंगली ट्रेट्स आएंगे ही आएंगे, और वो नेचर है, नेचर अपने हिसाब से ही चलेगी, इंसान उसको काबू नहीं कर सकता है। कोशिश करेगा तो टकराएगा और ख़ुद ही अपना नुकसान वो ले जाएगा। तो उसमें breed गलत नहीं है, उस breed की जगह वो गलत है, जहाँ वो उसको होना चाहिए वो वहाँ पे नहीं है। जिसकी जगह जंगल में है उसको जंगल में ही रहना चाहिए। अब इंसान ने इतना अपना फैलाव कर लिया है जो वो उनके जंगल काटता जा रहा है और उनकी जगह पे जाएगा तो इंटरफेरेंस तो ऑब्वियसली होना ही है और कन्फ्रंट भी उसको करना पड़ेगा, इंसान को उसके लिए भुगतना ही पड़ेगा। तो इसका इंसान होने का मतलब ये नहीं कि हम हर जगह ही सही हो सकते हैं, नेचर है वो वैसे ही एक्ट करेगी, आपको जैसे एक्ट करना है आप उसको उसी तरीके से एक्ट करें। उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश आप करोगे तो मुँह की आपको खानी पड़ेगी। आप the breed channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारियां आप तक पहुंचती रहें, और बेल आइकन आप दबाएंगे तो जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन उसकी आ जाएगी। So thank you so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.